नमस्कार दोस्तों, NG NEWS HARYANA में आपका स्वागत है। भाई एक दुख भरी घटना है गांव बडनपुर से। आप सभी से अपील है जो भी इस वीडियो को देखे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आप सभी की मदद की ज़रूरत है। अगर आप शेयर करोगे कहीं ना कहीं जो अभी मैं वीडियो दिखाना चाहता हूं उस भाई की कुछ मदद हो सकेगी। एक बुरी घटना गांव बडनपुर, एक गरीब परिवार जो अपना परिवार चलाता है, रिक्शा चलाकर अपना परिवार चलाता है। और ख़ासकर मैं विधायक नरवाना के जो विधायक है रामनिवास सुरजाखेड़ा जी, उन विधायक जी से मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप बड़े सहयोग कर रहे हैं नरवाना के हर गांव में, तो थोड़ा सा सहयोग इस गरीब परिवार को भी करें, क्योंकि आपके हलके का ही ये निवासी है। तो मैं चाहूँगा, दरख्वास्त करना चाहूँगा नरवाना के विधायक रामनिवास सुरजाखेड़ा से कि थोड़ी ही मदद इस परिवार की भी करे। काफ़ी गरीब परिवार है, रिक्शा चलाकर अपना परिवार चलाता है। तो एक हादसा, एक तीन दिन का लड़का, जो, जो तूफान आया था, तूफान के कारण पूरे मकान की जो कड़ी है वो गिर गई, जिसके कारण से ये पूरा हादसा हुआ है और जो तीन दिन का लड़का था उसकी मौत हुई है। बड़ी ही दुखद घटना है, भयानक दिल को दहलाने वाली ये घटना है। आप सभी से निवेदन है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें। अभी मैं उनके परिवार से अभी बात करना चाहूँगा कि कैसे ये घटना घटी और कब की ये घटना है। आप इस सहयोग मानते हुए इस वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर करें। ये जो भाई है बाल्मीकि समाज से है और विधायक से मैं बार-बार फिर दरख्वास्त करूंगा कि आप इनका सहयोग करें। एक गरीब परिवार है और गरीब परिवार का जैसे मकान गिरा है और फिर एक तीन दिन का बेटा जो एक घर में चिराग आया था नया, पूरा परिवार खुशियां मना रहा था, अचानक मातम में बदल गई। तो मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा विधायक के पास भी पहुँचे और विधायक भी इसके प्रति एक्शन लेते हुए कुछ ठोस कदम उठाए। आज लग इस परिवार को कोई सरकार की तरफ से नहीं मदद मिली है। तो अभी पूरी बात मैं जान लेता हूँ। भाई साहब नमस्कार, क्या नाम है जी आपका?
नमस्कार जी भाई सतपाल भाई।
क्या कुछ काम करते हो जी?
मैं रिक्शा चलाता हूँ भाई।
रिक्शा चलाते हो।
हाँ जी।
तो जो आपने अभी मकान बनाया, कैसे क्या बनाया, पूरी बात बताओ जी।
भाई साहब रिक्शा चला के वैसे पाई पाई जोड़े का बनाया था मैंने तो थोड़ा बहुत किराया था आगे।
अच्छा, पीछे का कच्चा पड़ा सारा।
ये पीछे का पुराना मकान था। हाँ मेरा पिताजी का बनाया हुआ भाई।
अच्छा अच्छा, सरकार की तरफ से कोई स्कीम मिली है कभी?
इस करके ना जी कोई स्कीम नहीं मिली सरकार की तरफ से। वो पीछे दस पंद्रह दिन पहले आंधी तूफान आए थे जी, बिजली डही थी।
हाँ आया था। हाँ, इस गांव में बिजली ढही थी उस समय भी बड़, बहुत तेज तूफान आया था।
इस करके मकान में साइड में दोनों तरफ दरार आ गई थी जी बहुत ज़्यादा।
दरार आ गया। अच्छा
वो ये तीन चार दिन पहले भी जी आंधी तूफान आए थे, उसी दिन से मिट्टी ड- नीचे डह रही थी जी कड़ियों से।
अच्छा,
हाँ वो पर शुक्रवार को मेरा लड़का हुआ था जी।
अच्छा, आपका लड़का अच्छा जी।
हाँ जी, तीन दिन का था जी। खुशी का माहौल था जी। उसी रात को तीन साढ़े तीन बजे सुबह जी अचानक एकदम छत गिर गई जी।
अच्छा जी।
हाँ जी, इसके कारण वहाँ अंदर थी जी मेरी मिसेज भी लड़का भी जी।
अच्छा जी।
उसके जी वो कड़ी के टुकड़े टाकड़े लगे जी, नीचे पड़े पाए थे जी।
अच्छा।
और उसके क्या पड़ोसी पड़ोसी आए जी सारे। भाई सुबह का दी माहौल था जी, सारे सुते पड़े थे जी। कौन आवा था जल्दी इतनी जी।
हम्म।
हमने जल्दी जल्दी बाज गाँव लकड़ी लुकड़ी उठाई जी, उधर पड़ी है जी, आप भी देख लो जी।
हाँ।
कैमरा लगा के।
कहाँ सी है?
उधर पड़ी है जी, देखो कड़ी का टुकड़े।
चलो मैं दिखाऊंगा।
हाँ।
हाँ, हाँ, आगे।
वो बस सामान सामून निकाल लिया था जी, बच्चा निकाल लिया था जी बाहर, मेरी मिसेज बाहर कर ली थी जी। फिर अगली सुबह उसके थोड़ी दिक्कत सी हो गई थी जी।
हम्म।
वो फिर वहाँ में अग्रवाल ले गए थे जी सुबह अगला दिन।
हम्म।
डॉक्टर ने बोले भाई इसका को दिल की दिक्कत हो गई थी एकदम जी, छत गिरने के कारण।
हम्म।
पता नहीं तो उसका कोई अंदरूनी चोट लगी जी कड़ी की वजह से, पता नहीं जी, बस यहीं तक जी आगे उसकी डेथ हो गई थी आधे घंटे में वहाँ पे जी।
अच्छा।
हाँ।
तो अभी तक आपको सरकारी तरफ से कोई मदद नहीं मिली?
ना जी, अभी तक कोई सहायता नहीं मिली जी।
अच्छा, तो क्या चाहते हो अभी सर, मदद मिलनी चाहिए कुछ?
देखो जी, गरीब आदमी है जी, रिक्शा चला के टाइम पास कर रहे हैं जी। सरकार की तरफ से मिलना चाहिए जी कुछ।
विधायक से अपील कर लो।
हाँ, विधायक से अपील है जी, हाथ जोड़ के जी, थोड़ी बहुत हमारी मदद की जाए जी।
तो जी नरवाना के विधायक से मेरी हाथ जोड़कर अपील है कि हाँ हाथ हाथ जोड़
नरवाना विधायक से मेरी अपील है जी, हाथ जोड़ के जी, भाई थोड़ी बहुत हमारी मदद की जाए जी, गरीब आदमी है जी।
ठीक है। तो भाई ये देख सकते हैं जो तीन दिन का लड़का था उसके पिताजी है और परिवार की हालत आपने देख ली। मैं अंदर की तस्वीर भी दिखाना चाहूँगा। तो देख सकते हैं कैसा माहौल है, मातम में छाया है खुशियाँ। बड़ी ही पीड़ा हुई है इस परिवार का दर्द सुनकर। अगर आपको लगता है कि जो मैंने आवाज़ उठाता आया हूँ आज लग, आज भी उठाई है, आपको लगता है भाई सही है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना, ग्रुपों में भेजे, विधायक जी के पास भेजे, क्योंकि विधायक जी बहुत बहुत ही दान करणवीर है, बहुत लोगों की सहायता कर रहे हैं। मैं चाहता हूँ थोड़ा सा भी अगर इनका सहयोग हो जाए तो कहीं ना कहीं आगे, क्योंकि कच्चा पड़ा है पीछे का मकान, थोड़ा सा आगे बनाया हुआ है, तो कहीं ना कहीं पूरा मकान पक्का बनाया जा सकता है। और आगे क्योंकि इसके माता पिता भी है, मिसिज भी है, आगे कोई हादसा ना हो। अगर दोबारा इस प्रकार का हादसा हो जाता है पूरा मकान गिरेगा और इसका जिम्मेवार कौन होगा कौन नहीं ये मैं नहीं जानता। लेकिन अपील है ये सभी से कि आप इस वीडियो के माध्यम से सहयोग कर सकते हैं, सहायता कर सकते हैं, और विधायक जी तो खासकर। अभी मैं वो टुकड़े दिखाना चाहूँगा जो ये देख सकते हैं, जो मकान के अंदर की छत गिरी है वो देख सकते हैं। ये ये पूरी की पूरी जो कड़ियाँ बोलते हैं जिसको मकान की छत की, ये टूट कर पूरा बिल्कुल चूरा हो सकता है, बड़े बड़े पुराने ज़माने की है ये। और अभी मैं अंदर चलूँगा जहाँ पर यह हादसा हुआ है। तो भाई अब वो तस्वीर दिखाना चाहूँगा मैं जहाँ पर यह हादसा घटा है। और ये उस लड़के की माँ है जिसका तीन दिन का बेटा था, आज नहीं है इसके पास, लेकिन जो दुख है सभी का दर्द है। मैं चाहूँगा इसको आप सभी बांटें, इस वीडियो को शेयर करें। अभी मैं अंदर की तस्वीर दिखाना चाहूँगा जहाँ पर यह हादसा हुआ है। ये देख सकते हैं अंदर की पूरी तस्वीर, जहाँ पर ये बेड रखा हुआ था, जच्चा बच्चा दोनों यहाँ पर रखे गए थे। और अंदर से तस्वीर है, इधर से आ जाओ एक बार नज़दीक से, ये पूरी तस्वीर देखो भाई, ये पूरी तस्वीर दिखाना चाहूँगा। ये देख सकते हैं पूरी जो मकान की कड़ियाँ थी वो टूट गई है। ये देखो मकान की पूरी जो छत है वो गिर गई है। ये कड़ी सारी देख सकते हैं किस प्रकार की हालत है। और ये बाकी जो मकान है इस पर भी खतरा मंडरा रहा है, देख सकते हैं। ये तूफान के कारण दरार में है, ले, पूरे में दरार है। ये हादसा कभी भी अभी जो गांव वाले हैं, पड़ोसी हैं, इनसे बात कर लेते हैं भी क्या कुछ कहना चाहेंगे इस घटना के बारे में। बड़ी दर्द भरी घटना है। तीन दिन का बेटा आज एक तूफान के कारण मकान गिर गया, जिसके कारण से आज इस दुनिया में नहीं है। परिवार पर के हालात बहुत बुरे हैं। तो आइए जानते हैं सर क्या कुछ कहना चाहेंगे परिवार के बारे में।
हम ये कहना चाहेंगे सर, जो भी है ये पूरा मकान गिरने को है इसके, और ये पाई पाई जोड़कर अगला मकान बनाया इसको, पिछला पुराना मकान। और ये विधायक जी से अनुरोध है कि रामनाथ सुरजा खेड़ा जी को हाथ जोड़कर अनुरोध है कि इस परिवार की मदद की जाए।
नमस्कार जी।
हाँ जी।
ये जो हादसा हुआ है ये बहुत ही दर्दनाक हादसा हुआ है, जो <clears throat> हम विधायक रामनाथ सुरजाखेड़ा से अनुरोध करते हैं इस गरीब आदमी की मदद की जाए। मेरा मेरा बस ये अनुरोध।
ठीक है। तो भाई आपने देख लिया, ये बाल्मीकि समाज है, यहाँ पर बहुत ही गरीब परिवार है, खस्ता हालत है, रिक्शा चलाकर अपना गुजारा करते हैं। मैंने देख लिया पूरा मकान है वो दोबारा हो सकता है। तो मैं चाहूँगा विधायक जी इस पर संज्ञान ले और इस मामले को देखते हुए कुछ ना कुछ ठोस कदम उठाए ताकि इस परिवार की कुछ मदद हो सके। आप सभी से फिर दोबारा फिर अपील है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी जो लड़के की दादी जी है, जो तीन दिन का लड़का था, उनसे बात कर लेते हैं। हाँ जी, इधर आ जाइए।
जच्चा ने लिए भीतर सुती थी।
अच्छा जी।
एकदम छत गिरी है, बच्चा पर असर पड़ा, बहू उठ के न ठा के भाजी है। पता नहीं जी कड़ी लग गई है, कोई रोड़ी लग गई है, तो बच्चा का उसे टाइम तकलीफ़ हुई है जी, साढ़े तीन बजे।
हम्म, अच्छा जी। तो अब क्या दरख्वास्त करना चाहेंगे विधायक से?
गरीब मैं या या ख्वाहिश करना चाहूँ जी, हमारी को जी मदद कर सको।
ठीक है, मकान बनाने में।
गरीब आदमी है जी, मड़े पीसा पीसा जोड़ कर मेहनत कर कर के दिहाड़ी कर कर के जी मकान बनाया था।
हाँ।
गरीब आदमी है जी, बूढ़ा इसका बाप है, माँ बाप बूढ़े हैं, अभी मामे तो कमान जोगे हैं नहीं, बच्चे हैं बेचारे, मजदूरी कर रहे हैं और खा रहे हैं जी।
ठीक है।
ब्यों तो नहीं मारा माड़ा साहब।
तो भाई देख लिया आपने, इनके परिवार की हालत देख ली। ये लड़के की दादी जी जो तीन दिन का लड़का की मौत हुई है तूफान आने से, जो मकान गिरा है। फिर दोबारा फिर अपील है, वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। अगर आपको लगता है कि इस परिवार की मदद होनी चाहिए तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। NG NEWS की खास रिपोर्ट दिखाई जा रही है गांव बड़नपुर से। धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।